दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से Car Explainer चैनल में। दोस्तों, आजकल हर कोई एसयूवी खरीदना चाहता है, चाहे उसका बजट कम है चाहे ज़्यादा है, लेकिन आज हम मीडियम बजट यानी कि 10 लाख के अंदर अंदर बेस्ट एसयूवीज़ के बारे में बात करेंगे जो कि इंडिया में अभी अवेलेबल हैं और उनके फीचर, सेफ्टी, ये सब कुछ ध्यान में रखते हुए ही मैंने उसे नंबरिंग दी है, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखेगा। तो दोस्तों, सातवें नंबर पर है टोयोटा अर्बन क्रूजर टाइसर। दोस्तों, टोयोटा टाइसर जो है रीबैज वर्जन है मारुति सुजुकी फ्रॉन्क्स का। इसमें आपको सब कुछ मारुति सुजुकी फ्रॉन्क्स वाला मिलेगा, सिर्फ इसका जो फ्रंट ग्रिल है वो चेंज मिलेगी। इसके अलावा जो रेयर प्रोफाइल है सेम फ्रॉन्क्स वाली ही आपको देखने को मिल रही है। एलॉय व्हील्स का डिज़ाइन चेंज मिलेगा आपको और टोयोटा की बैजिंग वगैरह हर जगह मिल जाएगी। इसमें भी आपको 1.2 लीटर पेट्रोल इंजन मिल जाता है, 1 लीटर टर्बो पेट्रोल मिल जाता है। आपके बजट पे 1.2 लीटर पेट्रोल इंजन 89 bhp की पावर आपको मिल जाएगी और वही 17 से 22 की एमपीएल की माइलेज कंपनी ने क्लेम की हुई है। अगर इसके मॉडल की बात करें कि कौन सा मॉडल आपके बजट में आएगा, तो एस वेरिएंट जो कि सेकंड बेस वेरिएंट है, आठ लाख साठ हज़ार रुपये प्राइस है दिल्ली एक्स शोरूम और नौ लाख अस्सी हज़ार रुपये तक आपको ऑन रोड मिलेगा। जो मैं आपको प्राइस बता रहा हूँ ये दिल्ली के एक्स शोरूम प्राइस है और दिल्ली के ही ऑन रोड प्राइस में आपको बता रहा हूँ। और हो सकता है कि आज से अगर छः महीने बाद आप ये वीडियो देखें तो प्राइस में थोड़े से चेंजेस आ चुके हों। छठे नंबर पर है Mahindra X U V three double O. दोस्तों, अभी आपने टीज़र वगैरह देखे होंगे, Mahindra X U V three double O का नाम चेंज कर दिया गया है, थ्री एक्स ओ चेंज रख दिया गया है, जो कि आने वाले टाइम में लॉन्च भी होने वाली है। तो Mahindra X U V three double O में जो आपको डिस्काउंट वगैरह मिलेगा वो भारी भरकम मिल जाएगा जिन डीलर्स के पास ये पड़ी हुई है। तो इसमें आपको engine 1.2 लीटर पेट्रोल इंजन मिल जाता है, 1.2 टर्बो पेट्रोल मिल जाता है, 109 bhp की पावर मिल जाती है नॉर्मल पेट्रोल इंजन में, 15 से 17 की एमपीएल की माइलेज मिल जाती है। इसमें आपको फीचर ठीक ठाक मिल जाते हैं, सेफ्टी और सिक्योरिटी वाइज गाड़ी काफ़ी अच्छी है। जो लोग महिंद्रा के फ़ैन हैं वो इस गाड़ी की बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। तो अगर आपका बजट है 10 लाख रुपए तो आठ लाख छियासठ हज़ार रुपये में आपको डब्ल्यू फोर वेरिएंट मिल जाएगा, जो कि सेकंड बेस वेरिएंट है और ऑन रोड नौ लाख नब्बे हज़ार रुपये का पड़ेगा। अगर आप पावरफुल इंजन चाहते हैं, 1.2 लीटर टर्बो पेट्रोल चाहते हैं, एक सौ उनतीस बी एच पी वाला, तो नौ लाख तीस हज़ार रुपये प्राइस है उसका डब्ल्यू फोर वेरिएंट का, और साढ़े दस लाख रुपए में ऑन रोड ये पड़ेगी। पाँचवें नंबर पर आ जाती है हुंडई की वेन्यू। दोस्तों, हुंडई वेन्यू को चाहे पाँचवें नंबर पर रखा है, फिर भी डिमांड इसकी काफ़ी ज़्यादा है, लोग काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं। मुझे पर्सनली ये गाड़ी गुड लुकिंग लगती है, लेकिन फिर भी कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि इसमें नहीं मिलती और माइलेज के मामले में भी ये पीछे रह जाती है। इंजन इसमें 1.2 लीटर पेट्रोल इंजन मिल जाता है, 82 bhp की पावर मिल जाती है। माइलेज की बात करें 17 से 18 की एमपीएल की माइलेज मिल जाती है, कुछ लोगों को हाईवे पे 20 की भी मिल जाती है। मॉडल की बात करें तो इसमें भी आपको एस वेरिएंट जो कि सेकंड बेस वेरिएंट है, नौ लाख ग्यारह हज़ार रुपये प्राइस है और दस लाख छत्तीस हज़ार रुपये दिल्ली ऑन रोड प्राइस पड़ेगा। बाकी अगर आप नेगोशिएट हैं तो प्राइस थोड़ा कम भी हो सकता है। चौथे नंबर पर आ जाती है मारुति सुजुकी फ्रॉन्क्स, जो कि एक क्रॉसओवर है, रोड पे काफ़ी अच्छी लगती है, वाइट कलर में गाड़ी काफ़ी बढ़िया लगती है। अगर इसे थोड़े बड़े अलॉय व्हील डलवा लिए जाएं तो आहा गाड़ी बहुत ही सुंदर बन जाती है। इंजन इसमें 1.2 लीटर पेट्रोल इंजन मिल जाता है, 89 bhp की पावर मिल जाती है 6000 आरपीएम पे और कंपनी ने 21 kmpl से ज़्यादा माइलेज क्लेम की है, लेकिन 18 से 21 के बीच में आपकी रह सकती है। तो इसमें आपको सिग्मा डेल्टा भी नहीं, डेल्टा प्लस वेरिएंट जो कि थर्ड बेस वेरिएंट है, आठ लाख सतहत्तर हज़ार रुपये प्राइस है और दस लाख के अंदर अंदर आपको ऑन रोड ये पड़ सकती है। अगर आपका बजट कम भी है तो आप सिग्मा या डेल्टा की तरफ जा सकते हैं। तीसरे नंबर पर है Maruti Suzuki Brezza. Maruti Suzuki Brezza एक बड़ी सी एसयूवी है, रोड पे काफ़ी अच्छी लगती है, काफ़ी बड़ी एसयूवी लगती है, चाहे इसका साइज सब कॉम्पैक्ट एसयूवी वाला है फिर भी यह काफ़ी बड़ी लगती है। इसमें आपको 1.5 लीटर पेट्रोल इंजन मिलता है, 102 bhp की पावर मिल जाती है, 17 से 20 kmpl की माइलेज आपको मिल जाएगी। इसका L X I base variant ही आपके बजट में आएगा, आठ लाख पैंतीस हज़ार रुपये प्राइस है और साढ़े नौ लाख रुपये में ऑन रोड पड़ेगा। अगर आप अपना बजट स्ट्रेच कर सकते हैं तो वी एक्स आई की तरफ जा सकते हैं। बाकी बेस वेरिएंट में ही सब कुछ मिल जाता है सिवाय म्यूज़िक सिस्टम के। चारों आपको पावर विंडोज़ मिल जाती हैं, सेंसर्स मिल जाते हैं, बहुत कुछ अब बेस वेरिएंट में ही मिलने लगा है। दूसरे नंबर पर आ जाती है किया की किया सोनेट। किया सोनेट का फेसलिफ्ट भी हाल ही में लॉन्च किया गया है। इसमें काफ़ी ज़्यादा फीचर ऐड ऑन किए गए हैं और इसमें आपको 1.2 लीटर पेट्रोल इंजन मिलता है, 82 bhp की पावर मिल जाती है, 17 से 18 kmpl की माइलेज मिल जाएगी। गाड़ी में बहुत सारे अच्छे फीचर मिल जाते हैं। इंटीरियर गाड़ी का काफ़ी अच्छा है, रोड अपीयरेंस भी गाड़ी की बढ़िया रहती है। इसमें आपको एच टी के वेरिएंट मिल जाएगा जिसका प्राइस है आठ लाख नब्बे हज़ार रुपये और दस लाख बारह हज़ार रुपये में ऑन रोड मिलेगी। अगर आप सनरूफ लेने के फ़ैन हैं तो इसमें सिर्फ अठतीस हज़ार रुपये आपने ऐड करने हैं। एच टी के ऑप्शनल इन्होंने अभी लॉन्च किया है जिसमें सनरूफ भी दी है, तो साढ़े दस लाख रुपए में ऑन रोड आपको सनरूफ भी मिल जाएगी। और पहले नंबर पर पहुंच जाती है टाटा नेक्सॉन। दोस्तों टाटा नेक्सॉन की सेल दिन प्रतिदिन बढ़ रही है, टॉप फाइव में ये रहती है। तो इंजन की बात करें, इसमें भी 1.2 लीटर टर्बो पेट्रोल इंजन मिलता है, 118 bhp की पावर मिल जाती है, 16 से 19 के एम पी एल की आपको माइलेज मिल जाएगी। गाड़ी की रोड अपीयरेंस काफ़ी अच्छी कर दी गई है, डिज़ाइन भी काफ़ी ज़्यादा काम किया है और फीचर भी गाड़ी में काफ़ी अच्छे मिल जाते हैं। Five star global NCAP rating आपको मिल जाती है। एक सेफेस्ट गाड़ी चाहते हैं फैमिली के लिए तो ये भी एक अच्छा ऑप्शन बन जाती है। तो स्मार्ट जो कि बेस वेरिएंट है, आठ लाख पंद्रह हज़ार रुपये प्राइस है, नौ लाख तीस हज़ार रुपये में आपको ऑन रोड पड़ेगी। इसके अलावा स्मार्ट प्लस की तरफ जा सकते हैं जिसका प्राइस है नौ लाख उन्नीस हज़ार रुपये, वो आपको साढ़े दस लाख रुपए तक आपका बजट जा सकता है। तो दोस्तों ये सात गाड़ियां हैं एस यू वीज़। अगर आप एस यू वी लेना चाहते हैं तो आपको इसमें से कौन सी पसंद है कमेंट करके ज़रूर लिखें। बाकी ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और मिलते हैं नई वीडियो में। Thank you, thank you so much.